ये एक बहुत प्यारी love स्टोरी है, इसे आखिर तक जरूर सुनना। एक बूढ़ा व्यक्ति ड्यूक हॉस्पिटल में एक बूढ़ी महिला एलिसन से मिलने आता है। एलिसन को अल्जाइमर की बीमारी होती है। ये सब कुछ भूल जाने की बीमारी है। ऐसा व्यक्ति किसी को पहचानता तक नहीं और उसे कोई बात याद नहीं रहती, इसीलिए वो किसी को पहचान नहीं पाती। तो एक नर्स उसके पास आती है और बताती है, ये ड्यूक है और ये तुम्हारे कहने पर ही तुमको कहानियां पढ़ के सुनाया करते हैं। लेकिन एलिसन को तो कुछ याद ही नहीं आता, लेकिन वो कहानी सुनने के लिए राजी हो जाती है। ड्यूक उसको कहानी सुनाना शुरू करता है। वो बताता है, ये कहानी एक love स्टोरी है, नोहा और एली की। ये कहानी है सन 1940 की। वो दोनों पहली बार एक मेले में मिलते हैं। ड्यूक एलिसन को बताता है, तब एली सिर्फ 17 साल की थी। मेले में नोहा अपने दोस्त फिन से उसके टाउन में आई एक नई लड़की के बारे में पूछता है। उसका नाम एली है और वो यहाँ अपनी गर्मियों की छुट्टी बिताने आई है। नोहा तुरंत उसके पास जाकर उससे डांस करने के लिए पूछता है, पर एली उसको मना करके झूले पे किसी और लड़के के साथ बैठ जाती है। नोहा उसको झूलते हुए लगातार देख रहा होता है। एली भी झूला झूलते हुए उसे चुपके से देख रही होती है। तभी नोहा भागता हुआ झूले पे चढ़ जाता है और उनके बीच में बैठ जाता है और एली को अपना नाम नोहा बताता है और उससे कहता है, मैं तुमको अपने साथ बाहर घुमाने ले जाना चाहता हूँ। एली गुस्से में उसे मना कर देती है। तभी झूले का मालिक झूले को रोककर नोहा से कहता है, झूले की कुर्सी कमजोर है, वो तीन लोगों का वजन नहीं उठा सकती। तो नोहा वहीं एली के सामने झूले को पकड़कर लटक जाता है। सब लोग घबरा जाते हैं क्योंकि अगर वो वहां से गिर गया तो मर जाएगा। नोहा एली से फिर से साथ घूमने के लिए पूछता है। एली उसको फिर से मना कर देती है, तो वो अपना एक हाथ छोड़ देता है। अब वो अपने एक ही हाथ पे लटक जाता है। उसे ऐसा करता देख नोहा के दोस्त डर जाते हैं। नोहा फिर से एली से पूछता है। अब डर के मारे एली उसके साथ बाहर चलने को राजी हो जाती है। तो नोहा उससे पूछता है, तुम मुझ पे कोई एहसान तो नहीं कर रही हो ना? तो एली गुस्से से चिल्लाती हुई कहती है, नहीं, मैं सच में तुम्हारे साथ घूमना चाहती हूँ। अगले दिन नोहा अपने दोस्तों के साथ काम पर जा रहा होता है तो उसको एली दिखाई देती है। तो वो उसके पास जाकर कल रात वाली हरकत के लिए उससे माफी मांगता है। वो कहता है, रात में मैं बस तुम्हारी तरफ खींचा ही चला आ रहा था। तो एली उसकी बात सुनकर हंसती है। तो नोहा उससे पूछता है, तो तुम कब चल रही हो मेरे साथ घूमने? इस बात पर एली कहती है, कभी नहीं, क्योंकि रात तुमने गलत ढंग से हाँ करवाई थी। तो नोहा कहता है, तुम जैसा चाहो मैं वैसा बन जाऊंगा। एली उसको बेवकूफ बोलती है। नोहा कहता है, मैं बेवकूफ बनने के लिए भी तैयार हूँ। फिर एली उसकी बात सुन के वहाँ से चली जाती है। अब रात को नोहा अपने दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाता है। वहाँ एली उसे देखकर सारा से कहती है, अच्छा तो ये सब तुम लोगों ने जानबूझ कर करा। अब थिएटर के अंदर नोहा के दोस्त फिन और सारा सारा समय एक दूसरे को किस करने में निकाल देते हैं और नोहा एली के पास आकर बैठ जाता है। वो फ़िल्म की जगह उसको ही देखता रहता है। एली उसको ऐसा करते हुए देख बहुत मुस्कुराती है। फ़िल्म खत्म होने के बाद नोहा फिन और सारा से कहता है, तुम दोनों चले जाओ, हम वॉक करते हुए जाएँगे। एली सारा को बाय बोलकर नोहा के साथ वॉक पर चली जाती है। एली उससे कहती है, मैंने एक बहुत अरसे बाद फ़िल्म देखी, क्योंकि मैं बहुत बिज़ी रहती हूँ और मुझको सच में बहुत अच्छा लगा। नोहा उसकी बात सुनकर उससे कहता है, मैं तुमको आज़ाद देखना चाहता हूँ। एली उसकी बात समझ नहीं पाती तो कहती है, मैं आज़ाद ही हूँ। तो नोहा वहीं सड़क पर लेटकर उसको अपने साथ लेटने को कहता है। एली को ये अजीब सा लगता है तो वो वैसा करने से मना कर देती है। तभी नोहा कहता है, यही प्रॉब्लम है, तुम वो नहीं कर सकती जो तुम सच में करना चाहती हो। एली ये बात सुनकर तुरंत सड़क पर लेट जाती है और नोहा से पूछती है, अगर कार आ गई तो क्या होगा? नोहा कहता है, हम मर जाएँगे। एली उसकी बात सुनकर घबरा जाती है। तो नोहा कहता है, मुझ पर भरोसा करो। एली वैसा ही करती है। वो नोहा को बताती है कि उसको पेंटिंग करना बहुत पसंद है। तभी एक गाड़ी हॉर्न बजाती हुई आ जाती है। दोनों जल्दी से उठकर वहाँ से भागते हैं। एली ऐसा करने के बाद बहुत ज़्यादा खुलकर हंसती है। तभी नोहा उससे अपने साथ डांस करने के लिए पूछता है। वो हाँ कहती है। वो दोनों एक दूसरे में खोकर खुलकर नाच रहे होते हैं। तभी ड्यूक की कहानी को रोकते हुए एलिसन उससे पूछती है, क्या उन्हें प्यार हो गया? ड्यूक कहता है हाँ अब वो प्यार में थे और कहानी सुनाना जारी रखता है। वो बताता है, वो साथ घूमते, मस्ती करते और एक दूसरे से बहुत प्यार करते। फिर एक रात एली नोहा के घर आती है। वो नोहा के पिता से मिलती है और उनको खुद से बनाई एक पेंटिंग गिफ्ट करती है। वो उसके पिता को बहुत पसंद आती है। फिर वो एली को अपने साथ खाने के लिए पूछते हैं और वहाँ नोहा के सारे बचपन के राज एली को बता देते हैं, जिसको सुनकर वो बहुत हंसती है। लेकिन वो दोनों बातों को लेकर ज्यादातर सहमत ही नहीं होते थे। इस वजह से वो लड़ते भी बहुत थे। पर सच ये भी था, वो दोनों एक दूसरे के प्यार में पागल थे। रात को नोहा एली को घर छोड़ने जाता है, पर उसका मन उसको जाने नहीं देना चाहता। लेकिन रात ज़्यादा हो जाने की वजह से एली चुपचाप भागकर अपने घर में घुसने ही वाली होती है, तभी बाहर बैठे उसके पिता उसको आवाज़ देते हैं। एली की डर के मारे जान से निकल जाती है, पर वो अपने पापा को देखकर रिलैक्स होती है। उसके पिता उससे उस लड़के को संडे घर पे बुलाने को कहते हैं। एली उनको किस करके घर के अंदर चली जाती है। उसका पिता बाहर बैठा हुआ मुस्कुरा देता है। अगले दिन नोहा खाने पर उनके घर आता है। असल में एली एक करोड़पति खानदान की अकेली वारिस होती है। वो सब लोग नोहा से उसके काम के बारे में पूछते हैं। वो बताता है, वो 260 रुपए दिन कमाता है, जिसको सुनकर एली की माँ को अच्छा नहीं लगता। बस वो जैसे तैसे करके खुद को कंट्रोल करती है और नोहा से कहती है, एली न्यूयॉर्क जाने वाली है। एली अपनी माँ की तरफ़ देखती है। तभी एली का पिता बोलता है, खाते समय कोई बात नहीं करनी चाहिए। उसकी माँ कहती है, सॉरी, अब नहीं बोलूँगी। लंच के बाद नोहा और एली बोटिंग करते करते नदी में कूद जाते हैं। उनको वो सब करते हुए एली के माँ बाप देख रहे होते हैं। उसकी माँ एली के लिए अपनी चिंता जताती है तो उसका पिता बोलता है, ये कुछ भी नहीं है, बस उसकी गर्मियों की छुट्टियों का प्यार है। तो उसकी माँ कहती है, यही तो परेशानी है। फिर रात को एली नोहा के घर आती है। दोनों एक दूसरे से लिपट के किस करते हैं। नोहा उसको एक बहुत पुराने मेंशन में ले जाता है और उससे कहता है, एक दिन मैं इसको खरीदूँगा। एली भी उसे बताती है कि उसे यहाँ क्या क्या चाहिए। नोहा कहता है, मैं तुम्हें बना के दूँगा। वहाँ पहली बार वो दोनों एक दूसरे के बेहद नज़दीक आ जाते हैं। तभी एली नोहा को बीच में रोकते हुए कहती है, तुम बात करते रहो, क्योंकि पता नहीं मेरे जहन में इतने ज़्यादा सवाल आ रहे हैं, मैं कुछ समझ नहीं पा रही। तभी नोहा उससे कहता है आई लव यू एली उससे कहती है आई लव यू टू और बोलती है, मुझे पता है मैंने ही तुमको ये सब करने के लिए बोला है, पर मैं अपना दिमाग कैसे शांत करूँ? उसका दिमाग घोड़े की तरह दौड़ रहा था। तभी फिन वहाँ आकर उनसे कहता है, एली के माँ बाप ने पुलिस को उसको ढूँढने के लिए लगा दिया है और अब वो एली को तलाश रहे हैं। नोहा उसको तुरंत उसके घर ले जाता है। एली के माँ बाप नोहा को बैठाकर एली से अकेले में बात करते हैं। वो एली को अंदर ले जाकर उसे नोहा से आगे से मिलने से मना करती है, पर एली ऐसा करने से मना कर देती है, जिसकी वजह से उन दोनों में बहस हो जाती है। एली कहती है, आप लोग ये तय नहीं कर सकते कि मैं किससे प्यार करूँ या ना करूँ। तो उसकी माँ गुस्से से एली से कहती है कि वो लड़का तुम्हारे लिए नहीं है, क्योंकि वो कुछ भी नहीं है सिवाय एक कूड़े के। वो एक मजदूर है और आगे चलकर तुम अपने पिता के घर में ही रहोगी और कुछ बच्चे पैदा कर लोगी। इतना सुनते ही एली अपने पिता के गले लगकर कहती है कि मैं उससे प्यार करती हूँ। तो उसका पिता बड़े प्यार से उससे कहता है, वो तुम्हारे लायक नहीं है। नोहा सारी बात बाहर बैठकर सुन रहा होता है। इतना सुनने के बाद नोहा वहाँ से जाने लगता है। एली भागकर उसको घर के बाहर रोक लेती है और उससे इन सब के लिए माफ़ी मांगती है। नोहा कहता है, तुम जा रही हो और मैं यहीं रहने वाला हूँ। तुम्हारे सामने बहुत कुछ करने को है। तो एली उससे कहती है, तुम मेरे साथ न्यूयॉर्क चलो। नोहा उससे पूछता है, मैं वहाँ क्या करूँगा? एली कहती है, तुम बस मेरे साथ रहना। नोहा कुछ देर रुकता है और कहता है, हम एक रात में ये सुलझा नहीं सकते तो मुझको समय चाहिए और फिर देखते हैं कि आगे क्या होगा। एली समझ जाती है, नोहा यहाँ रिश्ता खत्म करने की बात कह रहा है। वो उससे लड़ पड़ती है और उसको चाटा मार देती है। नोहा अपनी गाड़ी में बैठकर वहाँ से चला जाता है। तभी एलिसन ड्यूक की कहानी रोकते हुए उससे कहती है, उसके जाने के बाद तो एली जैसे तबाह हो गई होगी। ड्यूक कहता है हाँ। तो एलिसन कहती है, पर लड़का बस सब सही करना चाहता था। ड्यूक कहता हाँ बिल्कुल। तो एलिसन ड्यूक से कहती है, पर लड़के को उसके माँ बाप की बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए था और लड़की के साथ ही रहना चाहिए था। ड्यूक कहानी को आगे बढ़ाता हुआ बताता है, अगली सुबह एली देखती है कि वो सब वहाँ से वापस अपने घर जाने के लिए गाड़ियों में सामान रख रहे हैं। तो वो भागकर अपनी माँ के पास आती है और उनसे पूछती है कि हम तो अगले हफ़्ते जाने वाले थे। तो उसकी माँ कहती है हाँ पर हम आज ही वापस जाएँगे। एली उन पर गुस्सा होकर वहाँ से सीधा लकड़ी के कारखाने जाती है, जहाँ नोहा काम करता है। वहाँ उसको फिन मिलता है। वो बताता है, नोहा शहर गया है। तो एली उसे बताती है कि मैं घर वापस जा रही हूँ। तुम नोहा से कहना कि मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ और कल रात वाली बात और अपनी हरकत के लिए माफ़ी मांगती हूँ। फिन कहता है, अब इसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि रात भर वो मेरे साथ ही था। अब सब कुछ खत्म हो गया है और अगर कुछ बचा है तो तुमको खत ज़रूर लिखेगा। एली उसकी बात मानकर वहाँ से चली जाती है। शाम को नोहा कारखाने वापस आता है। फिन उसको सारी बात बता देता है। नोहा तुरंत अपनी गाड़ी लेकर उसके घर पहुँच जाता है। वो देखता है कि वो सारे लोग सच में चले गए और अंदर ही अंदर टूट जाता है। लेकिन नोहा हिम्मत नहीं हारता। वो उसको खत लिखता है। वो उसको पूरे एक साल, यानी कि पूरे तीन सौ पैंसठ दिन के हिसाब से रोज खत लिखता है। पर किसी भी खत का कभी कोई जवाब नहीं आता, क्योंकि वो सारे लेटर एली की माँ एली तक पहुँचने ही नहीं देती। फिर नोहा उसको एक आखिरी खत लिखता है। उसके बाद वो फिन के साथ अमेरिका की राजधानी एटलांटा आ जाता है। तभी दूसरे विश्व युद्ध की घोषणा हो जाती है। नोहा, फिन और ज़्यादातर सभी लोग आर्मी ज्वाइन कर लेते हैं। लड़ाई में फिन मारा जाता है। इधर एली अपने कॉलेज के तीसरे साल में होती है। साथ ही अपनी इच्छा से घायल सैनिकों के अस्पताल में एक नर्स का काम भी करती है। वहाँ उसको बहुत ज़्यादा घायल एक कैप्टन हेमंड मिलता है। हेमंड उसी हालत में एली से डेट के लिए पूछता है। तो एली उससे कहती है, पहले ठीक हो जाओ, फिर डेट के लिए पूछना। और उसको लिटाकर चली जाती है। कुछ महीनों के बाद वो ठीक होकर एली से डेट के लिए पूछता है। एली हाँ कहती है। धीरे धीरे उसे उससे प्यार हो जाता है। वो दोनों बहुत इंजॉय करते हैं, डांस करते हैं, घूमते हैं। हेमंड खुद एक बड़े घर से था, इसलिए एली की माँ को उससे कोई परेशानी भी नहीं थी। फिर एक पार्टी में सबके सामने वो एली को शादी के लिए प्रपोज करता है। एली खुशी से हाँ बोलती है और अपनी माँ के साथ उस मोमेंट को एंजॉय करती है। इधर नोहा अपने घर वापस आता है। उसका पिता उसको गले लगा लेता है और उसको बताता है, तुम्हारे सपने के घर को खरीदने के लिए उन्होंने अपने इस घर को बेच दिया है और अगले महीने हमें यह घर छोड़ना है। नोहा अपने नए घर के प्लान के अप्रूवल के लिए शहर जाता है। वहाँ उसको एली दिखाई देती है। वो उसका पीछा करते करते एक रेस्टोरेंट के बाहर आकर अंदर झांकता है तो देखता है वो किसी और आदमी को किस कर रही है और उसके साथ वो बहुत खुश है। ये सब देख के नोहा को ऐसा लगता है जैसे उसका दिल उसको काटने दौड़ पड़ा हो और वो उसी दर्द के साथ वापस आ जाता है और अपने सपनों के घर को बनाने में लग जाता है, क्योंकि उसको लगता है कि एली ने वादा किया था कि वो इस घर में उसके साथ रहेगी। इसलिए नोहा दिन रात पागलों के जैसे काम करते हुए उसे जल्दी से जल्दी बनाने में लग जाता है। इस बीच उसके पिता का देहांत भी हो जाता है, पर उसके बाद भी नोहा घर बना लेता है, लेकिन अकेले पड़ जाने की वजह से वो उस घर को बेचने की सोचता है।
बहुत से लोग उस घर को खरीदने आते हैं, पर नोहा घर बेच ही नहीं पाता और आखिर में वो सबको भगा देता है। फिर वो अपना अकेलापन दूर करने के लिए एक महिला, जिसका नाम मार्था है, उसके साथ रिलेशनशिप में आता है। वो एक सैनिक की विधवा थी। वो नोहा से इमोशनल होकर पूछती है, मैं जब भी तुमसे बात करती हूँ तो मेरी तरफ़ देखते तक नहीं, तुम मुझसे क्या चाहते हो? तो नोहा उससे कहता है, मेरे अंदर जो टूटा है वो कभी जुड़ नहीं पाएगा, मैं चाहूँ तो भी नहीं। इधर दूसरी तरफ़ एली अपनी शादी की ड्रेस फाइनल करके बहुत खुश होती है। तभी उनमें से कोई उसको न्यूज़पेपर दिखाता है, जिसमें लिखा होता है कि उनकी शादी में गवर्नर भी आ रहे हैं। तभी एली न्यूज़पेपर को पूरा खोलती है तो वो देखती है नोहा ने अपने सपनों के घर को बेचने का एक ऐड दिया था। उसको देखकर एली तुरंत बेहोश हो जाती है। अगले दिन एली हेमंड के ऑफ़िस जाती है और उससे कहती है, मुझको कुछ चीज़ें ठीक करनी है क्योंकि मेरे जहन में बहुत कुछ चल रहा है, इसलिए मैं कुछ दिनों के लिए सीब्रॉक जा रही हूँ। और वो वहाँ पहुंचकर नोहा के घर को देखती है। वो ठीक वैसा ही बना होता है जैसे एली ने उसको अपनी पसंद बताई थी। नोहा उसके सामने आता है। वो कहती है, मैंने पेपर में तुमको देखा तो मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैं यहाँ आ गई। नोहा चुपचाप उसको देखता रहता है। अब एली घबराकर वापस जाने लगती है। वो अपनी कार जैसे ही मोड़ती है, वो लकड़ियों की बल्लियों से टकरा जाती है और फिर वो दोबारा स्टार्ट नहीं होती। एली की धड़कन बहुत तेज दौड़ रही होती है। नोहा उसके पास आकर उससे घर के अंदर चलने को पूछता है। नोहा की खुद की साँसें भी तेज चल रही थी। एली उसको अपने मंगेतर के बारे में बताती है तो नोहा उससे पूछता है, क्या तुम उससे प्यार करती हो? तो एली कहती है हाँ, वो भी बहुत ज़्यादा। उसका जवाब सुनकर नोहा मुस्कुराता है, पर उसकी आँखें नम हो जाती हैं। फिर वो अपनी पुरानी यादों को याद करते हैं। तभी अचानक एली जाने लगती है तो नोहा उससे कहता है, क्या तुम कल सुबह आ सकती हो? तुमको कोई जगह दिखाना चाहता हूँ। एली आने का वादा करके चली जाती है। इधर ड्यूक के बच्चे उससे मिलने आते हैं। वो एलिसन से भी बहुत अच्छे से मिलते हैं। एलिसन उनसे मिलकर कहती है, मैं तुम सबसे मिलकर बहुत खुश हुई। फिर नर्स उसको आराम करने के लिए वहाँ से ले जाती है। उसके जाने के बाद ड्यूक की बेटी उससे कहती है, पापा आप घर वापस चले आओ, माँ आपको पहचानती तक नहीं, वो हमको भी नहीं पहचान रही। असल में ड्यूक ही एलिसन का पति है और एलिसन को भूलने की बीमारी की वजह से उसको कुछ याद नहीं। बच्चों की बात सुनकर ड्यूक उनसे कहता है, मैं तुम्हारी माँ से बेहद प्यार करता हूँ और मैं उसको कभी छोड़कर नहीं जाने वाला, क्योंकि तुम्हारी माँ ही मेरे लिए मेरा घर है। ड्यूक कहानी कंटिन्यू करता है। अगली सुबह एली नोहा के पास आती है। नोहा उसको एक झील में ले जाता है। आगे चलकर उस झील में चारों तरफ़ सफ़ेद रंग की बत्तखें ही बत्तखें होती हैं। वो दृश्य इतना सुंदर होता है कि उसे देखकर एली नोहा से कहती है, ये तो एक सपने जैसा है और खुश होती है। नोहा इमोशनल होकर कहता है, ये सब जहाँ से आए हैं, कुछ दिनों के बाद ये वापस वहीं चले जाएँगे। एली उसका इशारा समझ जाती है, पर बात को मन में ही रखती है और कहती है, तुमने आखिर अपना घर बना ही लिया। नोहा कहता है, तुमसे वादा जो किया था, एली अब उसकी बात सुनकर इमोशनल हो जाती है। तभी नोहा कहता है कि हमको वापस घर जाना होगा, बारिश आने वाली है। पर वापस पहुंचने से पहले ही बारिश शुरू हो जाती है। इससे दोनों बहुत हंसते हैं और भीगते हुए एक दूसरे को देखने लगते हैं। नोहा नाव को किनारे पर चढ़ा देता है। एली जाने लगती है तो बारिश में भीगती हुई वापस पलट कर आती है और नोहा से पूछती है, तुमने मुझको खत क्यों नहीं लिखे? क्योंकि हमारा रिश्ता कभी मेरी तरफ से खत्म ही नहीं हुआ था और मैंने पूरे सात साल तुम्हारा इंतजार किया और अब बहुत देर हो चुकी है। तो नोहा उसको बताता है, मैंने पूरे साल रोज तुमको खत लिखे, पूरे तीन सौ पैंसठ खत। अब मेरी तरफ से भी हमारा रिश्ता कभी खत्म ही नहीं हुआ था और ना कभी खत्म होगा। और कहकर एली को किस कर लेता है। अब दोनों का सब्र टूट जाता है। वो घर आकर बिना रुके एक दूसरे में खो जाते हैं। सुबह एली उठकर कुछ देर तक नोहा को सोते हुए निहारती है। तभी मार्था नोहा के लिए नाश्ता लेकर वहां आ जाती है। दरवाजा खुलने में देरी होने की वजह से वो परेशान सी हो जाती है। नोहा दरवाजा खोलता है, उसको मुस्कुराता हुआ देख मार्था समझ जाती है, लेकिन तभी एली बाहर आ जाती है और उससे मिलकर उसे घर के अंदर आने को कहती है। असल में नोहा ने उन दोनों से ही सब सच बता रखा था। फिर मार्था रात को वापस जाने लगती है। नोहा उसे घर के बाहर छोड़ने आता है। मार्था इमोशनल होकर उससे कहती है, मेरे पति के जाने के बाद मैं प्यार के इस एहसास को भूल चुकी थी, फिर तुम मेरी जिंदगी में आए और मुझको लगा मैं तुम्हारे साथ अब आगे बढ़ सकती हूँ। इतना कहते ही उसकी आंखें नम हो जाती हैं। फिर वो नोहा को एक आखिरी किस करके वहाँ से चली जाती है। अगली सुबह एली जागती है तो नोहा उसके लिए एक नोट लिखकर छोड़ता है, निशान के पीछे आओ। वो एक्साइटेड होकर उन निशानों की तरफ भाग कर जाती है तो देखती है कि नोहा ने एक रूम में कैनवास लगा रखा है और उसी रूम में कलर, पेंट ब्रश सब रखा है। वो वहाँ पेंटिंग बनाती है। तभी दरवाजे खटखटाने की आवाज आती है। एली भाग कर जाती है और जैसे ही दरवाजा खोलती है तो सामने अपनी माँ को देखकर सरप्राइज होती है। उसकी माँ उसे बताती है कि तुम्हारा मंगेतर यहाँ आ रहा है। एली उनसे पूछती है, क्या लेटर्स वाली बात सच है? वो कहती है हाँ। तो एली उनसे कहती है, आप रोज महीने दर महीने मुझे रोता बिलखता देखती रही पर मुझको कुछ नहीं बताया। तो उसकी माँ उससे कहती है, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ। एक मजदूर को दिखाती है और बताती है, आज से 25 साल पहले मैं उससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी और हम घर वालों की मर्जी के खिलाफ शादी करने वाले थे, लेकिन पुलिस ने हमको शहर तक पार नहीं करने दिया, पहले ही पकड़ लिया। अब जब कभी भी मैं यहाँ आती हूँ, मैं यहीं रुककर उसे देखती हूँ और सोचती हूँ कि अगर उस दिन हम पकड़े नहीं जाते तो मेरा आज कुछ और ही होता। और कहकर रो पड़ती है और कहती है, मैं तुम्हारे पिता से बहुत प्यार करती हूँ, वो बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन मैं उनके काबिल नहीं और उन्हीं की वजह से आज मैं इस मजदूर को पहचानती तक नहीं हूँ। फिर वो एली को नोहा के पास वापस छोड़ती हैं और अपनी गाड़ी की डिग्गी खोलकर नोहा के सारे खत उसको देकर कहती है, मुझको भरोसा है कि तुम सही चुनाव करोगी। एली नोहा को बताती है कि उसका मंगेतर यहाँ आ चुका है तो नोहा परेशान होकर कहता है कि हम वापस उसी जगह आ गए हैं ना।
एली कहती है, मुझे वापस जाना होगा। नोहा गुस्से से पूछता है कि तुम प्यार मुझे कर रही हो और वापस अपने मंगेतर के पास जाना चाहती हो? एली उसे गुस्से से कहती है कि उसने मुझे अंगूठी दी है और मैंने उससे वादा किया है। तो नोहा उससे गुस्से से कहता है कि ये सब तुम प्यार के लिए नहीं, बल्कि पैसे के लिए कर रही हो और तुम्हारे माँ बाप को भी उससे कोई परेशानी नहीं है। इस बात को सुनकर एली वहाँ से जाने लगती है। तो नोहा उससे पूछता है, तुम क्या चाहती हो? एली कुछ पल रुककर उससे कहती है, मैं जाना चाहती हूँ। नोहा अब उसके रास्ते से हटके उसे जाने देता है। एली रोते रोते जा रही होती है। फिर वो गाड़ी साइड में लगाकर नोहा का खत पढ़ती है और उसे पढ़कर बहुत रोती है। वो खत में लिखता है कि सच्चा प्यार वही है जो आपकी आत्मा को जगा दे, आपको ज़िंदा कर दे, साथ ही आपके दिल में उम्मीद जगा दे और जहन को तसल्ली दे। ये सब तुमने मुझको दिया और मैं भी तुमको यही सब पूरी ज़िंदगी देना चाहता हूँ। एली अपने मंगेतर को सब बता देती है तो वो उसके सामने तीन रास्ते बताता है। पहला, या तो वो नोहा को मार दे, दूसरा, मैं उससे बहुत बहस करूँ और तीसरा, मैं तुमको छोड़ दूँ, पर इससे कोई फ़ायदा नहीं है। इनमें से कोई भी रास्ता मुझको तुम नहीं दिला सकता और मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। एली कहती है, मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ, पर न जाने जब मैं नोहा के साथ होती हूँ तो मेरा एक अलग व्यक्तित्व होता है और तुम्हारे साथ एक अलग। तो उसका मंगेतर कहता है, मुझको तुम सिर्फ़ मेरे लिए चाहिए। तो एली कहती है, मैं तुम्हारे साथ ही हूँ। फिर ड्यूक कहानी खत्म करते हुए कहता है कि फिर वो हमेशा के लिए खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी बिताते हैं। तभी एलिसन ड्यूक से कहती है, नहीं, वो वापस नोहा के पास गई थी, क्योंकि एलिसन रोते रोते ड्यूक से कहती है, मुझको याद आ गया, ये कहानी हम दोनों की ही है। और उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। वो ड्यूक के गले लग जाती है, वही उसका नोहा है। वो उससे पूछती है, मुझको क्या हुआ है? वो बता देता है, तुमको भूल जाने की बीमारी है। एलिसन पूछती है, मुझको ये सब कितने समय तक याद रहेगा? वो कहता है, मुझको नहीं मालूम, क्योंकि पिछली बार तुमको सिर्फ़ पाँच मिनट के लिए ही सब याद आया था। तभी ड्यूक उसको फिर से डांस के लिए पूछता है, जैसे उसने पहली बार पूछा था। अब दोनों डांस करते हैं। एलिसन उससे कहती है, चलो, हम ड्राइव पे चलते हैं। ड्यूक उससे कहता है, ये अच्छा आइडिया नहीं है डार्लिंग। तभी एलिसन ड्यूक से पूछती है, तुमने मुझे डार्लिंग क्यों कहा? तुमको तो मैं जानती तक नहीं हूँ। ड्यूक उसको समझाने लगता है, पर एलिसन उसको धक्का देकर चिल्लाने लगती है। उसकी आवाज़ सुनकर नर्स और डॉक्टर आकर एलिसन को इंजेक्शन लगाकर शांत करते हैं। ये सब देखकर ड्यूक रोने लगता है। वो अपने रूम में वापस आकर डायरी खोलता है, जिसमें एली और नोहा की कहानी लिखी थी। असल में वो कहानी एलिसन ने ही लिखी थी और नोहा के लिए पहले पन्ने पर एक नोट छोड़ा था कि तुम ये कहानी मुझको तब तक सुनाना जब तक मुझको सब याद न आ जाए। इसलिए ड्यूक वो कहानी उसको रोज सुनाता था।
जिससे कुछ पल के लिए उसकी याददाश्त तो वापस आ जाया करती थी और फिर वो उस पल को पूरी जिंदगी के जीने के जैसा जीती थी। अगली सुबह ड्यूक की तबीयत खराब हो जाती है। फिर वो रात को चुपचाप एलिसन के पास जाता है। एलिसन उसको तुरंत पहचान लेती है। वो उसका हाथ पकड़ती है और उससे पूछती है, जब मुझको कुछ याद नहीं रहता तब तुम क्या करते हो? ड्यूक कहता है, तब भी मैं तुम्हारे साथ ही होता हूँ क्योंकि मैं तुमको कभी नहीं छोड़ सकता। तो एलिसन पूछती है, क्या तुमको लगता है हमारा प्यार एक चमत्कार बना सकता है? तो ड्यूक कहता है, हाँ, तुम्हारी याददाश्त का बार बार वापस आना वो चमत्कार ही है। एलिसन फिर उससे एक बात पूछती है, क्या हमारा प्यार हम दोनों को एक साथ कहीं दूर ले जा सकता है? ड्यूक कहता है, हमारा प्यार सब कुछ कर सकता है जो हम चाहते हैं। उसकी बात सुनकर एलिसन रो पड़ती है। ड्यूक उसके बगल में लेट जाता है। ड्यूक कहता है, मैं सपने में तुमसे मिलूंगा। अगली सुबह नर्स एलिसन के रूम में आती है। वो ड्यूक को उसका हाथ पकड़े सोता हुआ देख उनको उठाने के लिए अपना हाथ उनके हाथ पर रखती है। वो ठंडे थे। नर्स की आंखों में आंसू आ जाते हैं क्योंकि वो दोनों हमेशा के लिए एक दूसरे का हाथ पकड़े बहुत दूर चले गए थे और कहानी यहीं खत्म हो जाती है।
आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।